आइ ट्राइड मैं बेस्ट आइड ट्राइड में एक बहुत बड़ी नव टंकी हो गया है जिहां दो दिनों पहले तमीमी कबाल ने रोते हुए एक प्रेस कांफेरेंस किया जिसमें उन्होंने अपनी सन्यास की घोसना कर दी या खबर पूरे 20 लों को चौका दिया क्योंकि ए बंगलादेश के प्रधान मंदरी शेख हसीना ने उन्हें अपने घर बुलाया साथ हैं बंगलादेश के पूर्व कप्तान मसरफ मुर्तजा और उनकी पतनी भी थी जिसके बाद उस देर चली बातचीत के बाद या डिसाइज किया गया ति तमीम अपनी रिटार्मेंट के वापस ले रहे हैं यह फैसला तमीम इकबाल ने बंगलादेश के प्रधान मंदरी शेख हसीना के कहने पर लिया और उन्हें कहा कि वे प्रधान मंदरी के बातों को नहीं काट सकते